हाय गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो भी स्टूडेंट्स आप लोग अगर CBSE Private कैंडिडेट का फॉर्म फिल कर चुके हो या आपने फॉर्म फिल नहीं किया है तो आप लोग के लिए क्या प्रोसेस है जिससे कि आगे का कोई भी इश्यू ना आए जब तक आपके एडमिट कार्ड और एग्जाम्स कंप्लीट होते हैं। ठीक है, तो सारा प्रोसेस के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले उनके लिए बात करते हैं जिन्होंने अभी तक फॉर्म अप्लाई ही नहीं किया है और आप लोग का जो है लास्ट डेट भी ओवर हो गया है, तो आपको अब कैसे अप्रोच करना है सीबीएसई को फॉर्म फिल करने के लिए। एक्चुअली ऐसा तो लास्ट डेट के बाद से बहुत ही रेयरली सीबीएसई कोई फॉर्म निकालते हैं वापस से, मतलब जो विंडो है वो ओपन करता है। बट रिक्वेस्ट लास्ट टाइम भी हमने किया था, उससे पहले भी किया था और ओपन हुआ था, तो इस बार भी रिक्वेस्ट करेंगे सीबीएसई को, कुछ एप्लीकेशन से ईमेल वगैरह करेंगे एंड then एक डेट हमें मिल जाएगा रीओपन का, वहाँ से हम लोग अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो आप लोगों को क्या प्रोसेस फॉलो करना है वो मैं बता देता हूँ। अब लास्ट डेट क्योंकि ओवर हो चुका है तो आप लोग को जो आपका रीजनल ऑफिस है या आप हेडक्वार्टर पे एक ईमेल देना है। ईमेल मैं यहाँ पे भेज रहा हूँ आपको, मतलब यहाँ स्क्रीन पे आपको आ रहा होगा सीबीएसई का जो है हेडक्वार्टर का ईमेल आईडी यहाँ पे है। आपको यहाँ पे एक सिंपल सा मेल टाइप करना है कि आ, हमें इन्फॉर्मेशन स्कूल से या कहीं से नहीं मिल पाया था, जिसकी वजह से हमारा जो है अप्लीकेशन फिल नहीं हो पाया CBSE Private का, और अब साल को बचाने के लिए मुझे इसी साल कैसे भी करके अप्लीकेशंस को डालना पड़ेगा, तो please tell us the process या दोबारा से विंडो ओपन करें। तो कोई ऑफलाइन मेथड नहीं होता अप्लाई करने के लिए, डायरेक्टली ऑनलाइन ही होता है। तो वो विंडो एक ड्यूरेशन के लिए, दो दिन के लिए या एक दिन के लिए वापस से खोल देते हैं और हम उसमें अवेयर रहते हैं और then हम लोग अप्लाई कर लेते हैं। आप ऐसा कर सकते हो कि साथ साथ जैसे मैंने यहाँ पे हेडक्वार्टर का ईमेल दिया है, इसके साथ साथ जो है आप अपने रीजनल ऑफिस का भी ईमेल वहाँ पे सीसी में करके डाल सकते हो। तो उससे ये होता है कि लाइक रीजनल ऑफिस को भी पता चल जाएगा कि कितने स्टूडेंट जो हैं अभी तक अप्लाई नहीं कर पाए हैं। वैसे भी काफ़ी स्टूडेंट्स ने CBSE Private का, मतलब अगर आप एसेंशियल रिपीट में थे, कंपार्टमेंट थे, इंप्रूवमेंट देना चाहते थे और अप्लाई नहीं किया, तो ये प्रोसेस फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया था, मतलब अपने डिटेल्स, एड्रेस, एग्जाम सेंटर वगैरह चूज़ करके एप्लीकेशन नंबर जनरेट कर लिया था, फोटो अपलोड कर लिया था, पेमेंट करने का है, पेमेंट बैंक से कट गया है, या आपने ये प्रोसेस अभी कंप्लीट नहीं किया, एप्लीकेशन सबमिट कर दिया था लेकिन उसके बाद वाला प्रोसेस कंप्लीट नहीं किया, तो आप लोग को सिंपली क्या करना है कि जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर था या और आ, आपने अगर पेमेंट कर चुके हो, पेमेंट वहाँ पे डेबिटेड है ले आपके अकाउंट से, बट वहाँ अपडेट नहीं हुआ है, तो उसके उन केसों में आपको क्या करना है कि पेमेंट का रिसिप्ट निकालना है या आपका एप्लीकेशन नंबर लेना है और उसके बाद से उसको एक लिफाफे में डालना है एंड then आपके रीजनल ऑफिस पे पोस्ट कर देना। आ, उसमें एक एप्लीकेशन भी लिखना है कि ये ये सिचुएशन हो गया था एंड then वो जब पोस्ट कर देता हो तो उनके साइड से आपको वापस से एक ईमेल रिवर्ट आ जाता है जिसमें आपका कंफर्मेशन पेज होता है, या आप रीजनल ऑफिस पे जा भी सकते हो अगर आपके आप आसपास में रीजनल ऑफिस है तो। ठीक है, तो ये आपका एक तरीका होता है अगर आपका पेमेंट अपडेट नहीं हुआ है तो आपके बैंक से कट गया है अमाउंट तो। ठीक है, मतलब आपको क्या करना है, स्क्रीनशॉट आप प्रिंट आउट निकाल के डाल सकते हो जो पेमेंट आपने कटाया था, या आप जो है वो ट्रांजैक्शन जो भी किया है उसका बैंक से डिटेल्स निकलवा सकते हो। ठीक है, तो वो ट्रांजैक्शन डिटेल जब उनको भेज देते हो तो वो वेरीफाई कर लेते हैं एंड then आपका कंफर्मेशन पेज दे देता है। कंफर्मेशन पेज तक अगर आपका हो चुका है सब सभी स्टूडेंट्स का, तो आप लोग को परेशान होने की बात नहीं है, ये आपका लास्ट प्रोसेस होता है। इसमें फॉर्म रिजेक्शन के बारे में अगर बात करें तो फॉर्म रिजेक्शन के चांसेस बहुत ही कम रहते हैं अगर आपने प्रॉपरली सारा चीज़ें अप्लाई किया हुआ है। तो किसी केस में आपको इस बारे में नहीं डरना है। और इसके बाद से आपको अगर मैं बता दूं, इसके बाद से कोई प्रोसेस होता ही नहीं, मतलब सीबीएसई को भी कुछ नहीं भेजना। पहले हुआ करता था सीबीएसई के लिए भेजते थे, लेकिन अब कुछ भी ऐसा नहीं है, ठीक है। तो अभी आपको अगर कंफर्मेशन पेज है तो उसका प्रिंट आउट लेकर रख लो, क्योंकि उसी के बेस पे आपको एडमिट कार्ड देना होगा, निकलवाना होगा, ठीक है। एडमिट कार्ड भी आपके ऑनलाइन आएंगे, तो एडमिट कार्ड जैसे आएगा तो हम आपको अपडेट कर देंगे। तो अगर आप पहली बार हो इस चैनल पे तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। अब बात करते हैं आपके एग्जाम डेट के बारे में, practical एग्जाम्स के बारे में बात करेंगे। अभी एग्जाम डेट के बारे में बात करें तो क्योंकि ये एग्जाम जो है मार्च, जो फरवरी मार्च का बोर्ड एग्जाम होने वाला है, उसी में आपका ये भी एग्जाम होगा। तो मतलब जो इस पर बोर्ड एग्जाम देने जाएंगे स्टूडेंट, उन्हीं के साथ आपका भी बोर्ड एग्जाम होने वाला है, ठीक है। तो आपका सिलेबस एंड सारा चीज़ें उन्हीं के हिसाब से, सिलेबस मैं आपको बाद में शेयर कर दूंगा डिटेल्स में, ठीक है, एक दो दिन में आ जाएगा। बट अभी के लिए बात करते हैं practical एग्जाम्स इस बार होने वाला है क्या। तो practical एग्जाम्स इससे पहले कभी हुआ ही नहीं है, ठीक है। तो इस बार सीबीएसई ने, जैसे लास्ट टाइम बहुत सारे इंक्वायरी गए थे सीबीएसई के बाद, तो इस समय जो है अपना वो मतलब बच्चों के इंक्वायरीज से बचने के लिए कह सकते हो आप लोग, तो इसलिए इन्होंने ऐसा कर दिया है। इस बार के एप्लीकेशन में ऐसा डाल दिया था कि हम करा भी सकते हैं, नहीं भी करा सकते हैं, या कैरी फॉरवर्ड करेंगे या प्रो राटा बेसिस पे दे देंगे, ठीक है। तो अभी इसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स नहीं है, जो भी चीज़ें मैंने बात किया है उससे केवल पाँच परसेंट चांस है कि practical एग्जाम होंगे, अदरवाइज कोई चांस। अब आप लोग CBSE Private स्टूडेंट्स हो चुके हो तो आप लोग को जो है ये नहीं सोचना है कि आप एज अ लाइक अब छट चुके हो या CBSE Private कुछ ऐसा है जिसको वैल्यू कम मिलेगा। आप लोग को वैल्यू उतना ही मिलता है, बस स्कूल अटेंडिंग नहीं करते हो, आप स्कूल अटेंड नहीं कर रहे हो, तो इस वजह से आपको ऐसा बोला जाता है CBSE Private, ठीक है। सीबीएसई का ही पेपर दे रहे हो, सारा मार्कशीट वैसे ही मिलेगा। हाँ, मार्कशीट पे CBSE Private लिख के आता है, बट अगर आप कंपार्टमेंट दे रहे हो या एसेंशियल रिपीट दे रहे हो तो ये नहीं लिख के आएगा कि आप एसेंशियल रिपीट थे या कुछ भी, या कंपार्टमेंट दे रहे हो, ऐसा कुछ नहीं आता। अगर कंपार्टमेंट एक सब्जेक्ट का आपने अप्लाई किया तो कंसोलिडेटेड मार्कशीट आएगा, सारे सब्जेक्ट उसमें होते हैं। इंप्रूवमेंट अप्लाई किया तो जितने सब्जेक्ट्स का अप्लाई करोगे उतने सब्जेक्ट्स उस इंप्रूवमेंट वाले पे आएगा, लेकिन लिखा रहता है उस पर मार्कशीट पे कि ये इंप्रूवमेंट वाला मार्कशीट है, ठीक है। तो और या एडिशनल में अप्लाई किया तो एडिशनल लिख के आएगा। ये मतलब ज़रूरी होता है to the informing to the institution. जैसे अगर आप हायर स्टडीज़ के लिए जाओगे तो वहाँ पे पता होना चाहिए उनको कि आपने ये इंप्रूवमेंट दिया। तो अभी के लिए बस इतना ही रखते हैं। आप लोग को जो है आपकी प्रिपरेशंस जो है एक्चुअल में इस समय के सिलेबस के हिसाब से करना है, जो सिलेबस मैं एक दो दिन में आपको बता दूंगा। एंड ये ध्यान रखना है कि लास्ट ईयर जो भी हुआ आपके साथ, तो उस घटना को बिना सोचे समझे एक फ्रेश स्टार्ट करना है। और इस बार जो है काफ़ी अच्छा मार्क्स लेके आना है, काफ़ी अच्छा अचीवमेंट लेके आना है, ठीक है। क्योंकि लास्ट ईयर मेरे साथ काफ़ी स्टूडेंट जुड़े थे जिनका हम लोगों ने देखा जो अबाउट ऑफ जैसे लाइक थर्टी परसेंट के आसपास थे, उन्होंने एट्टी प्लस लेके आए थे। तो अगर आप फोर्टी फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट के आसपास थे, किसी कंपार्टमेंट है या फेल हुए थे, तो इस बार आपका मेन फोकस होना चाहिए आपका बोर्ड एग्जाम, जिसकी वजह से आप पीछे एक बार गए थे, निगेटिव पॉइंट में आया था आपका। तो इस बार का ऐसा ध्यान रखना है आपको कि टोटली जो है चेंज हो जाए, आपको देख के, आपके मार्कशीट को देख के लोग चौंक जाएं, ऐसे नंबर लेके आना है, ठीक है। जैसे लाइक एटी फाइव नाइन्टी, ये बहुत ईजी होता है इतना लेके आना, ठीक है। तो you can easily do that. अगर कोई भी सपोर्ट चाहिए हमारे थ्रू तो आप हमें रीच कर सकते हो, कमेंट सेक्शन में कुछ पूछ सकते हो, क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए वो कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हो। एंड ये चीज़ें जो है हमें भी काफ़ी इंस्पायरिंग लगता है, जिससे कि आपके लिए और भी अच्छे कंटेंट लेके आए। होपिंग that आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much.